दोस्तों, दूसरे टी ट्वेंटी मैच में Rinku Singh और सूर्य कुमार यादव ने साउथ अफ्रीका की कर दी जबरदस्त पिटाई। तो इसके बाद बारिश ने आकर मैच में फेरा पानी, लेकिन बारिश के बाद एक बार फिर से भारत ने कर दिया जबरदस्त कमाल। जी हाँ दोस्तों, भारत साउथ अफ्रीका की टीम के बीच dusra T20 मुकाबला जॉर्ज पार्क क्रिकेट स्टेडियम में खेला गया, जहां इस बड़े मुकाबले में साउथ अफ्रीका ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी चुनी। और दोस्तों, उनका ये फैसला आज बेहद ही अच्छा साबित हुआ, क्योंकि दोस्तों इस मैच में भारत को शुरुआती झटके काफी जल्दी लग गए थे, क्योंकि पहले ओवर में ही मार्को यंसन ने यशस्वी जायसवाल को आउट कर दिया था और जायसवाल तो अपना खाता भी नहीं खोल पाए थे। तो इसके बाद अगले ही ओवर में विलियम्स ने ShubmanGill को आउट कर दिया था और वो भी अपना खाता नहीं खोल पाए थे। और भारत के दोनों सलामी बल्लेबाज छह रन के स्कोर पर पवेलियन लौट चुके थे बिना खाता खोले। लेकिन एक तरफ इस मैच में तिलक वर्मा काफी आक्रामक बैटिंग कर रहे थे, तो उनका साथ कप्तान सूर्य कुमार यादव दे रहे थे, जहां इन दोनों की शानदार बैटिंग की वजह से भारत की टीम ने 50 रनों का स्कोर पार कर लिया था केवल 6 ओवरों में। लेकिन इसी बीच 55 रन के स्कोर पर ग्रिलेट कोटेज ने तिलक वर्मा को आउट कर दिया था और तिलक वर्मा उनतीस रन बनाकर आउट हुए थे। जहां उनके आउट होने के बाद Rinku Singh इस मैच में बल्लेबाजी करने उतरे और दोस्तों Rinku Singh ने इस मैच में कमाल का प्रदर्शन करा। लेकिन इसी बीच कप्तान सूर्या ने कमाल की बैटिंग करते हुए केवल उनतीस गेंदों का सामना करने के बाद अपने 50 रन पूरे कर डाले थे। और दोस्तों ऐसा लग रहा था कि अब ये दोनों बल्लेबाज यहाँ से भारत का स्कोर काफी तेजी से आगे बढ़ाने वाले हैं। लेकिन इसी बीच भारत को चौथा झटका लगा 125 रन के स्कोर पर और दोस्तों ये बड़ा झटका तबरेज़ शम्सी ने देकर सूर्य कुमार यादव को आउट कर दिया। और दोस्तों सूर्या 36 गेंदों में तीन छक्के पांच चौकों की मदद से छप्पन रन बनाकर आउट हुए थे। जहां इसके बाद बैटिंग करने जितेश शर्मा उतरे, लेकिन दोस्तों जितेश शर्मा केवल एक रन बनाकर मार्करम की गेंद का शिकार बन गए थे। तो इसके बाद रिंकू का साथ देने JADEJA उतरे, जहां इस मैच में JADEJA Rinku Singh का साथ दे रहे थे। लेकिन इसी बीच Rinku Singh ने ताबड़तोड़ बैटिंग करते हुए केवल 30 गेंदों का सामना करने के बाद अपने 50 रन पूरे कर डाले थे। और दोस्तों 50 रन पूरे करने के बाद वो और भी तेज गति से रन बनाने लग गए थे। लेकिन इसी बीच भारत को आखिरी ओवर में एक के बाद एक दो बड़े झटके लगे, जहां पहले रविंद्र JADEJA 19 रन बनाकर आउट हुए तो कोटरेजी ने अगले ही गेंद पर अर्शदीप को भी आउट कर दिया था। जहां दोस्तों भारत की टीम ने 180 रन बनाए थे और दोस्तों तीन गेंद बची थी, लेकिन इसी बीच बारिश की वजह से ये मुकाबला काफी देर तक रुका रहा। और इसके बाद बारिश की वजह से भारत की पारी को यहीं समाप्त करके साउथ अफ्रीका की टीम को एक नया टारगेट दिया गया। जी हाँ दोस्तों, इसके बाद साउथ अफ्रीका को पंद्रहवें ओवर तक एक सौ बावन रनों का टारगेट दिया गया था। जहां इस मैच में Rinku Singh उनतालीस गेंदों में दो छक्के नौ चौकों की मदद से अड़सठ रनों की बेहतरीन पारी खेलकर not out रहे थे। तो इस मैच में साउथ अफ्रीका की तरफ से ग्रिलेट कोटेजे को तीन विकेट हाथ लगी थी। और इसके बाद साउथ अफ्रीका को पंद्रहवें ओवर तक एक रनों का टारगेट दिया गया था और जब इसके बाद साउथ अफ्रीका टारगेट का पीछा करने उतरा तो फिर उनकी शुरुआत काफी धुआंधार रही थी, क्योंकि इस मैच में रिचा हेनरिक्स काफी ताबड़तोड़ बैटिंग कर रहे थे तो उनका साथ मैथ्यू ब्रीड दे रहे थे और इन दोनों बल्लेबाजों ने साउथ अफ्रीका की शुरुआत काफी आतिशी अंदाज में करवा दी थी, क्योंकि तीन ओवर में ही साउथ अफ्रीका के 42 रन बन चुके थे। लेकिन इसके बाद साउथ अफ्रीका को पहला झटका 42 रन के स्कोर पर ही लगा और दोस्तों ये झटका इन दोनों की गलत तालमेल की वजह से लगा और मैथ्यू ब्रीड 16 रन बनाकर आउट हुए थे, जहां इसके बाद बैटिंग करने कप्तान एडन मार्करम उतरे थे। तो दोस्तों इसके बाद इन दोनों बल्लेबाजों ने यहां से एक के बाद एक करके भारतीय गेंदबाजों की जबरदस्त पिटाई करी, जहां ये दोनों बल्लेबाज एक के बाद एक करके भारत के सभी गेंदबाजों की बराबर पिटाई कर रहे थे और इस मैच को जीतने के लिए साउथ अफ्रीका काफी तेजी से आगे बढ़ता जा रहा था। लेकिन इसी बीच छियानवे रन के स्कोर पर भारत को दूसरी सफलता मुकेश कुमार ने दिलवाते हुए कप्तान मार्करम को आउट कर दिया और मार्करम 17 गेंदों में 30 रन बनाकर आउट हुए थे, जहां उनके आउट होने के बाद इस मैच में भारत ने एक के बाद एक करके साउथ अफ्रीका को और भी झटके दिए, जिससे इस मैच में भारत की हल्की बहुत वापसी हुई, क्योंकि 108 रन के स्कोर पर रिचा हेनरिक्स को कुलदीप यादव ने आउट कर दिया था और रिचा हेनरिक्स 27 गेंदों में उनतालीस रन बनाकर आउट हुए थे। वो अपने अर्धशतक से एक रन दूर रह गए थे। तो अगले ही ओवर में मोहम्मद सिराज ने क्लासन को आउट कर दिया था और वो सात रन बनाकर आउट हुए थे। लेकिन दोस्तों साउथ अफ्रीका ने 10 ओवर तक चार विकेट के नुकसान पर 116 रन बना लिए थे और इसके बाद डेविड मिलर और ट्रिस्टन स्टैबिस ने कमाल का प्रदर्शन करा। लेकिन इसी बीच एक सौ उनतालीस रन के स्कोर पर मुकेश कुमार ने डेविड मिलर को आउट कर दिया था और मिलर 17 रन बनाकर आउट हुए थे। लेकिन इसके बाद ट्रिस्टन स्टैबिस और पेलुकुलवायो ने कमाल का प्रदर्शन करते हुए ये बड़ा मुकाबला चौदहवें ओवर में ही जितवा दिया था और साउथ अफ्रीका की टीम ये dusra T20 match पांच विकेटों से अपने नाम कर चुकी है।